जिला मुख्यालय से सटे गर्रा में स्थित वनस्पति उद्यान दिन ब दिन अपनी बदहाली पर आंसू बहाता नजर आ रहा है, जिस पर वन विभाग का कोई ध्यान ही नहीं है। हालात इस तरह खराब हो गए हैं कि गर्रा गार्डन को डेवलप करना तो दूर की बात, वहाँ जो बचे कुछ संसाधन भी है उसका तक मेंटेनेंस नहीं किया जा रहा है। शायद यही वजह है कि बोटनिकल गार्डन की हालत दिन ब दिन खस्ता हाल हो रही है और फैमिली के साथ यहाँ घूमने आने वाले लगातार इस उद्यान से अपनी दूरियां बना रहे हैं।
इस गार्डन की हालत इतनी दयनीय हो चुकी है कि कोविड काल के पूर्व लाखों रुपए की लागत से बनाया गया वॉच टावर जमींदोज हो गया। तो वहीं फेंसिंग वाल, फेंसिंग जालियाँ भी जहाँ तहाँ से टूट कर खराब हो चुकी है। इसके अलावा अधिकारियों कर्मचारियों के लिए नदी किनारे बनाया गया रेस्ट हाउस भी जगह जगह से क्षतिग्रस्त हो चुका है, जहाँ छत पर लगा प्लास्टर आए दिन गिरते रहता है। इसके अलावा भवन भी काफ़ी जर्जर हालत में नजर आ रहा है। हैरत की बात तो यह है कि रोजाना आने वाले युवकों से दस रुपये प्रति व्यक्ति और पचास से सौ रुपये वाहनों का चार्ज वसूलने वाला वन विभाग उस उद्यान की मरम्मत तक नहीं करा पा रहा है, जिस पर जिम्मेदारों का कोई ध्यान ही नहीं है। वन मंडल सामान्य बालाघाट वन परिक्षेत्र वारासिवनी के आरक्षित कक्ष क्रमांक पाँच सौ तेरह के अंतर्गत आने वाला वनस्पति उद्यान कभी सिर्फ बालाघाट ही नहीं बल्कि आसपास के जिलों के साथ ही महाराष्ट्र व छत्तीसगढ़ भी वन्य प्राणियों के लिए यहाँ प्रसिद्ध रहा है। इसमें कभी तेंदुआ जैसे हिंसक वन्य प्राणियों के साथ ही शाकाहारी सहित अन्य भी वन्य प्राणी यहाँ रहते थे, जिनके रहने के स्थान व पिंजरा वर्तमान समय में उद्यान में तो जरूर है, लेकिन वह भी जीर्ण शीर्ण स्थिति में पहुंच गए, जिसे भी सहेजने की जिम्मेदारी जिम्मेदार नहीं उठा पा रहे। कोई बात अगर इसके क्षेत्रफल की करें तो उद्यान सैंतालीस हेक्टेयर यानी 116 एकड़ की भूमि में फैला हुआ है, लेकिन वनस्पति उद्यान को लेकर दिनों दिन जिम्मेदारों की अनदेखी की वजह से वहां अपनी रौनक के साथ ही अस्तित्व भी खोता जा रहा है, जिस पर यदि अभी ध्यान नहीं दिया जाए तो कुछ वर्षों में यह गार्डन पूरी तरह से उजड़ जाएगा और यह सिर्फ खाली मैदान शेष रह जाएगा। जब इस पूरे मामले को लेकर किए गए दूरभाष पर चर्चा में वन परिक्षेत्र अधिकारी छत्रपाल सिंह जौदर ने बताया कि वनस्पति उद्यान की मरम्मत कर सौंदर्यीकरण करने के लिए तीन बार एस्टीमेट बनाकर भेजा गया है। कितना का एस्टीमेट बनाया गया है फिलहाल उन्हें याद नहीं है। जैसे ही बजट आएगा मरम्मत व सौंदर्यीकरण की कार्रवाई शुरू की जाएगी।